Equal Stomach, barabar pet, एक बहुत ही छोटी सी और विचारणीय कहानी है। चलिए इसको देखते हैं। Equal stomach. Mulla Zakruddin was the vizir in the royal court of badshah Ghulam Mohammad. Mulla Zakruddin जो था वो vizir था इन द रॉयल कोर्ट यानी शाही दरबार में, ऑफ badshah ghulam mohammad, badshah ghulam mohammad का जो शाही दरबार था उसके अंदर vizir था कौन? Mulla Zakruddin. He was a very generous and honest man. वह एक बहुत ही जेनरस, जेनरस क्या होता है? उदार, दयालु, एंड ऑनेस्ट मैन, और बहुत ही दयालु, बहुत ही ईमानदार, ऑनेस्ट यानी ईमानदार व्यक्ति था और बहुत ही उदारशील व्यक्ति था, बहुत ही दयावान व्यक्ति था। He was the best in every manner, और वह प्रत्येक लिहाज से बेस्ट था, सर्वोत्तम था। Thousands of employees worked under him, उसके नीचे हजारों की संख्या में karamchari काम करते थे। employees यानी कि karamchari. He was the supreme commander of all the employees, वह सभी कर्मचारियों का सुप्रीम कमांडर था, यानी सभी को आदेश वहीं उसी से मिलते थे, जो वो कहता था वो सभी को मानना पड़ता था। हिज ऑर्डर्स वर फाइनल, उसके आदेश अंतिम होते थे। Even the king did not interfere in his decisions, even यानी कि यहाँ तक कि या भी, द किंग राजा यानी राजा भी, या, यानी यहाँ तक कि राजा भी did not interfere in his decisions, उसके डिसीजंस में, उसके जो निर्णय होते थे, डिसीजंस होते थे, उसके अंदर इंटरफियर राजा भी नहीं करता था, यानी हस्तक्षेप नहीं करता था। He lived in a very simple life, he lived a very simple life, वह एक बहुत ही सामान्य सा जीवन व्यतीत करता था, बहुत ही सामान्य जीवन जीता था। कौन? Mulla Zakruddin. Everyone respected him, हर कोई उसका सम्मान करता था। He was a man of power, वह एक शक्तिशाली व्यक्ति था क्योंकि vizir था, प्रधानमंत्री के इक्वल था वो। But he drew his monthly salary from the royal treasury equal to just any other normal employee. But लेकिन he drew his monthly salary, draw salary क्या होता है? tankhah लेना। तो he drew his monthly salary, वह जो मासिक वेतन लेता था फ्रॉम द रॉयल ट्रेजरी यानी शाही खजाने से, ट्रेजरी यानी कि खजाना, रॉयल यानी शाही, शाही खजाने से जो वो अपना मानसिक वेतन पाता था या लेता था, ड्रॉ करता था, निकालता था, लेता था, पाता था, इक्वल टू वो कि, किसके बराबर था? जस्ट सिर्फ एनी अदर नॉर्मल एम्प्लॉय, किसी भी अन्य सामान्य karamchari के जितना या उसके बराबर। यानी कोई छोटा मोटा जो karamchari है उसके जितना ही वो वेतन वहां से आ, सरकार से या कह लीजिए शा, शाही खजाने से या राजा से लेता था। यानी वो अगर चाहता तो उससे ज़्यादा वेतन भी ले सकता था, लेकिन वो किसी भी अन्य छोटे मोटे सामान्य karamchari जितना ही वेतन लेता था। पीपल ऑफन आस्क्ड हिम, लोग उससे अक्सर पूछा करते थे, ऑफन यानी कि सामान्य रूप से या अक्सर या प्राय, लोग जो है अक्सर उससे पूछा करते थे, you are on such a reputed position, आप इतने, इतनी जो है इज्जतदार पोस्ट पर हैं, पोजीशन पर हैं, पद के ऊपर हैं, इतने बड़े पद पर हैं, इतना, इतने सम्मानित, आदरणीय, प्रसिद्ध, विख्यात पद के ऊपर हैं, इतने बड़े vizir हैं आप, बट स्टिल, लेकिन फिर भी यू डोंट एक्सेप्ट, लेकिन आप फिर भी स्वीकार नहीं करते हैं, एक्सेप्ट नहीं करते हैं योर remuneration. remuneration क्या होता है? पारिश्रमिक, जो काम के बदले में आप tankhah लेते हैं, जो salary लेते हैं, जो wages या मजदूरी कह लीजिए, वो जो आप अपने परिश्रम के बदले में लेते हैं, यानी कि पारिश्रमिक, आपका जो, वो जो remuneration आप पाते हैं अपने काम के बदले, सूटेबल टू योर पोस्ट, लेकिन फिर भी आप स्वीकार नहीं करते हैं अपना पारिश्रमिक सूटेबल टू योर पोस्ट, आपके पद के हिसाब से, आपके पद के लिए जो सूटेबल है या उसके मुताबिक अपना आप जो है remuneration या tankhah क्यों नहीं लेते हैं। यानी आप बहुत ज़्यादा tankhah ले सकते हैं, लेकिन फिर भी आप जो है बहुत कम वहाँ से tankhah लेते हैं। why, आखिर ऐसा क्यों है? लोग उससे अक्सर ये सवाल पूछा करते थे। mulla zakruddin रिप्लाइड, और mulla zakruddin उनको क्या जवाब देते थे? रिप्लाई यानी कि जवाब देना, इवन इफ, भले ही माई पोस्ट इज हायर, कि मेरा जो पद है वो बड़ा है, बट डोंट यू थिंक, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि we all have an equal stomach, कि हम सब का जो पेट है आखिर वो तो बराबर ही है। यानी भले ही मेरा जो पद है वो ऊंचा है, बड़ा है, बट लेकिन डोंट यू थिंक, लेकिन आपको क्या ऐसा नहीं लगता कि हम सभी का पेट तो बराबर ही है। यानी वो लोगों को क्या जवाब देता था कि भले ही मेरा पद बड़ा है, लेकिन उससे पेट का क्या संबंध है, यानी पेट तो हम सभी का बराबर ही है, तो कौन छोटा और कौन बड़ा, क्या कम और क्या ज़्यादा। तो mulla zakruddin के ऐसे mahan vichar थे। साइलेंस फॉलोड देर आफ्टर, उसके बाद जो है चुप्पी छा जाती है, सन्नाटा पसर जाता है, यानी फिर उसके बाद उनसे कोई दोबारा क्वेश्चन नहीं पूछता, क्योंकि उनका जवाब ही इतना बड़ा, इतना बड़ा था, इतना महान था, जो कि विचारणीय है, सोचने लायक बात है कि आखिर पेट तो सभी का बराबर ही है, फिर कौन बड़ा है और, और कौन छोटा है, क्या कम है और क्या ज़्यादा है। तो ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट्स में लिख करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।